धमाकेदार वीडियो में दोस्तों, जैसा आप सबको पता है, शानदार तरीके से आपके लिए जो है प्रीवियस क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। किसके दोस्तों? यूपी सीएचओ के, ठीक है। सभी स्टूडेंट सर्च करते रहते हैं कि यूपी सीएचओ के previous paper कहाँ पे मिलेंगे। तो दोस्तों मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, यूपी सीएचओ के प्रीवियस पेपरों के जो क्वेश्चन आए हुए हैं उन्हीं के क्वेश्चनों को आपको रिविज़न किया जा रहा है। साथ ही रैशनल के साथ में आपको एक क्वेश्चन के साथ में जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। शानदार क्लास आप सबके लिए स्टार्ट कर दी गई है और जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो क्लास है आज आप सबकी 18 क्लास है। अगर आपने पहली क्लासों को नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर उन क्लासों को देखें अगर आपको सिलेक्शन चाहिए दोस्तों, ठीक है। यूपी सीएचओ की स्पेशल क्लासें हैं 5505 वैकेंसियों के लिए, ठीक है। शानदार क्लास होने वाली है दोस्तों। वीडियो को सभी शेयर करेंगे, लाइक करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ में जो भी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन क्या होने वाला है? क्वेश्चन आपको शानदार तरीके से पढ़ना है, अच्छे तरीके से केयरफुली, उसके बाद में आपको आंसर करना है, ठीक है। आंसर आपको इस तरीके से देना है दोस्तों, अच्छे से पढ़ लेना है तभी आपको आंसर कर लेना है पहले, उसके बाद में जो है आपको खुद को अपना आंसर देखना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? If the colour of amniotic fluid is green it indicate. अगर एमनियोटिक फ्लूइड, आपने एमनियोटिक फ्लूइड के बारे में तो सुना ही होगा, ठीक है। एमनियोटिक फ्लूइड जिसमें जो है बेबी मदर के आ, पेट में जो है बेबी होता है, उसी में जो है एमनियोटिक फ्लूइड पाया जाता है, ठीक है। तो आ, जो है एमनियोटिक फ्लूइड का कलर किस तरीके का होगा? अगर ग्रीन है तो बच्चे की क्या कंडीशन होगी? यहाँ पे ऑप्शंस आपके लिए अलग-अलग दे रखे हैं, तो उनमें से आपको एक आंसर जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं बड़े अच्छे तरीके से। आपको सारी डिटेल में जो भी एमनियोटिक फ्लूइड से आपके लिए क्वेश्चन बनेगा वो आज के बाद आप यहाँ से नहीं भूलोगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एमनियोटिक फ्लूइड की, ठीक है। एमनियोटिक फ्लूइड क्या होता है? एमनियोटिक फ्लूइड के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो आपके लिए एमनियोटिक फ्लूइड दोस्तों वाटर ही होता है एक प्रकार का, ठीक है। एमनियोटिक फ्लूइड मदर के जो बेबी होता है, फीटस होता है, वो फीटस दोस्तों एमनियोटिक फ्लूइड में, एमनियोटिक फ्लूइड में ही डेवलपमेंट करता है। दूसरी बात, ये इस किस, किस प्रिंसिपल पे होता है? ये, ये ट्रांसड्यूसर प्रिंसिपल पे काम करता है दोस्तों। एमनियोटिक फ्लूइड जब आपका होता है प्रिंसिपल, इसके लिए मैं आपके लिए अलग-अलग क्वेश्चन लिखा देता हूँ, इनको आप अच्छे से लिख लीजिए क्योंकि बहुत अच्छे क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से निकलेंगे आपके लिए। किस प्रिंसिपल पे काम करता है ये? ट्रांसड्यूसर। दोस्तों आज मैं आपको पूरा कुछ लिखाऊंगा ट्रांसड्यूसर प्रिंसिपल पे, ठीक है। दूसरी बात, ये शॉक एब्जॉर्बर होता है, ठीक है। ये शॉक शॉक एब्जॉर्बेबल, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आपको याद करना है, मैं आपको याद कराऊंगा। और इसका जो कलर होता है, नॉर्मल जो कलर होता है दोस्तों, नॉर्मल कलर, नॉर्मल कलर कैसा होता है इसका, नॉर्मल कलर की बात करें तो ये क्लीन होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, यानी कि इसके पार देखा जा सकता है, ठीक है। ये क्लीन होता है, बिल्कुल पानी के साफ जैसा होता है, साफ होता है और इसके जो है पार देखा जा सकता है, इसलिए इसको ट्रांसपेरेंट भी बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट, ठीक है। इस तरीके से आपको याद रख लेना है। कितने पॉइंट हो गए आपको इनको नोट कर लेना है, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे देखिए, अब आपका जो इसकी टोन होती है वो कैसे होती है, एमनियोटिक फ्लूइड की टोन, ये दोस्तों आइसोटोनिक होता है। कैसा होता है, आइसोटोनिक, ये आपको लिख लेना है। कैसा होता है, पूछ लिया जाता है, ये एसिडिक होता है या एल्केलाइन होता है। तो दोस्तों एमनियोटिक फ्लूइड की अगर बात करें तो ये आपका एल्केलाइन होता है, ठीक है। कैसा होता है, एल्केलाइन, ठीक है। तो इस तरीके के यहाँ से नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन बनेंगे। अब जो एमनियोटिक फ्लूइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कितने वीक पे कितना एम एल एमनियोटिक फ्लूइड देखने को मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है आप सबसे। दोस्तों एमनियोटिक फ्लूइड से जितने भी क्वेश्चन आप सबके लिए बनेंगे आगे से आप उनको अच्छे से सॉल्व कर पाओगे अगर आपने ये जो है वीडियो देख रहे होंगे, जितने भी कैंडिडेट अगर नोट कर लिए होंगे तो, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं ट्वेल्व वीक पे, ठीक है। ट्वेल्व वीक के ट्वेल्व वीक पे कितने एम एल होता है दोस्तों, पचास एम एल होता है, याद रखिएगा। उसके बाद में चौदह वीक पे, फोर्टीन वीक हंड्रेड एम एल, इस तरीके से आप याद रखिएगा। और उसके साथ में आपको जो बीस वीक पे देखने को मिलेगा, ये बीस वीक पे, बीस वीक पे मिलेगा आपको चार सौ एम एल। उसी के बाद में थर्टी एट वीक पे, थर्टी एट पे मिलेगा आपको हज़ार से बारह सौ एम एल, ठीक है, इस तरीके से। और थर्टी एट वीक के बारे में मैंने आपको बता दिया। उसके बाद में जो है चालीस वीक पे दोस्तों ये कम हो जाता है, जो टर्म बेबी होता है चालीस वीक का माना जाता है टर्म बेबी। टर्म बेबी के दौरान ये कितना हो जाता है आपका, थोड़ा सा कम होता है, छः सौ से आठ सौ एम एल, ये आप याद रखिए। उसके बाद में पोस्ट टर्म आएगा दोस्तों, पोस्ट टर्म चालीस वीक के बाद में पोस्ट टर्म बोलेंगे, और जितना भी आएगा वो आपका बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ठीक है, बयालीस वीक पे ये आपका दो सौ से कम हो जाएगा वहाँ पे दो सौ एम एल से, और बच्चे में बहुत प्रॉब्लम देखने को मिलती है दोस्तों। जो है ये नॉर्मल कंडीशन में देखने को मिलना चाहिए। जो टर्म कंडीशन होती है बच्चे की 40 वीक पे, ये बेबी में नॉर्मल देखने को मिलना चाहिए। कितना मिलना चाहिए आप सबको मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे 600 से 800 एम एल। दोस्तों अगर ये नॉर्मल रेंज आएगी इसकी तो बेबी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर इससे कम हो जाती है और ज़्यादा हो जाती है, देखिए एक होता है पॉलीहाइड्रोएमनियस पॉली, एक होता है ओलिगो, ठीक है। ओलिगो कब बोलेंगे? अगर 200 से कम हो जाएगा, ठीक है, 200 एम एल से कम हो जाएगा। उसी के साथ में पॉली कब बोलेंगे दोस्तों? 2000 एम एल से ज़्यादा हो जाएगा, 2000 एम एल से, ठीक है। ये आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आप सबके लिए देखने को मिलेंगे, ठीक है। पॉली के बारे में मैंने आपको बता दिया और ओलिगो हाइड्रोएमनियंस के बारे में मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो इसकी इंडेक्स पूछी जाती है दोस्तों, इंडेक्स के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। देखिए 200 से ज़्यादा मैंने आपको बता दिया, उसी के साथ में अगर 5 सेंटीमीटर, ठीक है, 5 सेंटीमीटर और यहाँ पे मोर देन 25 सेंटीमीटर, इस तरीके से क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो ये जो है आपका जो है हाइड्रो पॉली पॉलीहाइड्रोएमनियंस बोला जाएगा इसको, ठीक है। अब चलिए इसके कुछ कलर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो कलर से आपके लिए क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कलर के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, हाइड्रो सॉरी एमनियोटिक फ्लूइड के बारे में। दोस्तों एमनियोटिक फ्लूइड से आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा, मैंने आपको बताया ना, सारे क्वेश्चन मैं आपको एमनियोटिक फ्लूइड के रिगार्डिंग करा दूँ, क्योंकि क्वेश्चन दोस्तों आना ही है आप सबके लिए, क्योंकि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के एग्जाम में एक क्वेश्चन आते हैं हंड्रेड परसेंट, एक नहीं दो क्वेश्चन आपके लिए हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछे जाएंगे, क्योंकि एक तो कलर से आ जाता है, दूसरा आपके वीक से पूछा जाता है, इतने वीक पे कितना एमनियोटिक फ्लूइड होगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर एमनियोटिक फ्लूइड से कैसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मैंने आपको सारे क्वेश्चन करा दूंगा इसमें एमनियोटिक फ्लूइड से रिगार्डिंग, ठीक है। अब देखिए कलर, यहाँ पे कलर कलर सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्रीन कलर की। ग्रीन जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया था, ठीक है। ग्रीन कलर होगा तो क्या देखने को मिलेगा? ग्रीन कलर कैसा कौन होता है? म्यूकोनियस होता है, म्यूकोनियम, म्यूकोनियम। दोस्तों म्यूकोनियम से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये क्या है? बेबी की फर्स्ट स्टूल है। ये क्या है? फर्स्ट स्टूल, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी नोट कर लेना, फर्स्ट स्टूल है। दोस्तों इसकी वजह से ही जो है बेबी में फीटल स्ट्रेस देखने को मिलता है। अगर बेबी इसको निगल लेता है, ठीक है, तो उस समय ये डिलीवरी के समय एक्सेसिव म्यूकस जो है म्यूकोनियम होता है, इसको म्यूकोनियम एक्सेसिव मात्रा में होता है, उसकी वजह से जो है ग्रीन कलर देखने को मिलता है एमनियोटिक फ्लूइड का, और बेबी में फीटल डिस्ट्रेस की कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। यही आपको क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो म्यूकोनियम है, म्यूकोनियम अगर होगा ग्रीन एमनियोटिक फ्लूइड देखने को मिलेगा तो म्यूकोनियम की वजह से देखने को मिलेगा। म्यूकोनियम क्या होता है? बेबी की फर्स्ट स्टूल होती है, कैसे कलर की होती है? ग्रीन कलर की होती है, और इसकी वजह से ही बेबी में फीटल डिस्ट्रेस देखने को मिलेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा। चलिए दूसरे कलर की बात कर लेते हैं यहाँ पे। दोस्तों इसी यही क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे।
जो है fetal fluid is green is indicate, तो फ्लूइड ग्रीन है तो ये क्या इंडिकेट करता है, तो दोस्तों ये क्या फीटल डिस्ट्रेस को इंडिकेट करता है, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो चलिए आपको और बता देता हूँ कलरों के बारे में। कलर आपके बारे में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कलर से रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगर एमनियोटिक फ्लूइड का रेड कलर होगा, ठीक है, रेड कलर होगा तो क्या कंडीशन होगी, हेमरेजिक, ठीक है, हेमरेजिक। उसके साथ अगर गोल्डन कलर देखने को मिलेगा, गोल्डन, अगर गोल्डन कलर देखने को मिलेगा तो उसमें क्या देखने को मिलेगी दोस्तों, R H incompatibility, R H incompatibility. R H incompatibility कब देखने को मिलती है, जब मदर का ब्लड ग्रुप कैसा होता है दोस्तों, नेगेटिव होता है, और बेबी का ब्लड ग्रुप कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, तब आपको जो है आर एच इनकम्पेटिबिलिटी देखने को मिलती है। और किसका, इसका हम पता कैसे लगाएंगे, अगर एमनियोटिक फ्लूइड गोल्डन कलर का होगा, ठीक है, गोल्डन कलर का होगा तब इसका हम पता लगाएंगे। चलिए नेक्स्ट कलर क्या है आपका, नेक्स्ट कलर है ग्रीनिश येलो। अगर आपका ग्रीनिश येलो कलर देखने को मिलेगा, ग्रीनिश ग्रीनिश येलो कलर देखने को मिलेगा, इसको सैफ्रॉन कलर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, किसके नाम से, सैफ्रॉन। ग्रीनिश येलो कलर को सैफ्रॉन कलर के नाम से भी जाना जाता है। किस किस नाम से जाना जाता है, सैफ्रॉन, सैफ्रॉन, ठीक है। तो सैफ्रॉन कलर या फिर ग्रीनिश येलो कलर, तो ये कब देखने को मिलेगा, पोस्ट पोस्ट मैच्योरिटी, यानी कि बेबी पोस्ट मैच्योरिटी होगा, पोस्ट टर्म कंडीशन में होगा, उस समय पोस्ट मैच्योरिटी देखने को मिलेगी, ठीक है। बेबी यानी कि बड़ा, उसमें लेनुगो वगैरह खत्म हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में एक टैबेको कलर देखने को मिलता है, टैबेको कलर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें दोस्तों आईयूडी देखने को मिलता है, intra uterine death. Tobacco colour अगर देखने को मिलेगा तो उसमें क्या देखने को मिलेगा आपको, आईयूडी, इंट्रा यूटेराइन डेथ, ठीक है। इसको आपको याद रखना है, intra uterine death. Intra uterine death आपकी जो देखने को मिलेगी दोस्तों, वो यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन पूछा जाता है इंट्रायूटेराइन डेथ से। अगर एमनियोटिक फ्लूइड का कलर कैसा होगा, टैबेको कलर का होगा, तो आईयूडी देखने को मिलेगी। दूसरी बात, आईयूडी क्या होती है दोस्तों, इंट्रायूटेराइन डेथ यानी कि आफ्टर वायबिलिटी, यानी कि वायबिलिटी कितने वीक से बाद में मानते हैं, 24 वीक के बाद में, ठीक है। तो एब्डोमिनल जो है बच्चे की डेथ हो जाती है, इसको आईयूडी बोलते हैं। और यहाँ पे दूसरा स्टिल बर्थ भी पूछा जाता है एक, स्टिल बर्थ कब होता है, डिलीवरी जो है मृत बेबी की डिलीवरी होती है उसको स्टिल बर्थ बोला जाता है, वायबिलिटी के बाद में ही, ठीक है। तो ये दोस्तों आज के जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं ये आपका इसी से रिगार्डिंग बताए हैं, जो amniotic fluid index, sorry amniotic fluid से रिगार्डिंग। इससे क्वेश्चन दोस्तों आपका 100% आने वाला है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के एग्जाम में, जो भी UP CHO का होने वाला है, ठीक है। ये आप लिख लीजिए अभी से, क्योंकि क्वेश्चन तो इसी से आना है। तो अब आपके लिए चलो मैं आपके लिए नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन करा देता हूँ, बहुत ही जो previous paper में क्वेश्चन आए हुए हैं वही मैं आपके लिए करा रहा हूँ दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आपके लिए एक्स्ट्रा क्वेश्चन लेके आया हूँ। जो भी nhm के CHO के एग्जाम में पेपर आ गए हैं उन्हीं को मैं आपके लिए रिवीजन करा रहा हूँ अच्छे तरीके से। ये स्पेशल क्लास आपकी UP CHO की इसलिए बताई जा रही है कि आपको अच्छे से रिवीजन हो जाए और जो क्वेश्चन आ चुके हैं उनके बारे में आप अवेयर हो जाओ, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीट होके आते हैं। जो क्वेश्चन रिपीट होके आएंगे तो दोस्तों उनको आप नहीं छोड़ने वाले, साथ ही उनके सारे ऑप्शंस क्लियर करके चल रहे हैं तो दोस्तों वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, अलग से क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन रिपीट होते हैं, वही क्वेश्चन आपके लिए देखने को मिलेंगे। और मैं जो क्लास ले रहा हूँ दोस्तों उनको आप नोट कर लीजिए, क्वेश्चन आपके 100% देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए आपका जो क्वेश्चन, थोड़ा सा क्वेश्चन कट गया है यहाँ से, चलिए कोई दिक्कत नहीं, पढ़ लेंगे। Pap smear screening is a example of, यानी कि पैप स्मीयर जो स्क्रीनिंग होती है वो कौन सी कंडीशन यानी कि कौन सी प्रिवेंशन का एग्जाम एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए पैप स्मीयर सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राइमरी की क्या है, प्राइमरी प्रिवेंशन क्या होती है। प्राइमरी प्रिवेंशन दोस्तों, प्राइमरी और एक होती है सॉरी प्रीमोडियल और दूसरी होती है प्राइमरी। प्रीमोडियल दोस्तों जो अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करते हैं, जैसे हम स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग को छोड़ देंगे तो वो आपकी प्रीमोडियल हो जाती है। प्राइमरी वैक्सीनेशन की वजह से जो प्रिवेंशन होती है, वैक्सीनेशन जैसे हम किसी भी डिजीज़ को प्रिवेंट करने के लिए वैक्सीन देते हैं उसको हम प्राइमरी प्रिवेंशन बोलते हैं। सेकेंडरी दोस्तों किसी भी डिजीज़ के लिए यहाँ पे डायग्नोस्टिक टेस्ट करते हैं उसी को हम जो है सेकेंडरी बोलते हैं। टर्सरी में दोस्तों ट्रीटमेंट चलता है और कोई भी जैसा डायग्नोसिस के बाद में जो है हम अब अगला जो है डिजीज़ के लिए प्रोग्नोसिस यानी कुछ भी करेंगे प्रोग्नोसिस नहीं दोस्तों, ट्रीटमेंट करेंगे तो ट्रीटमेंट या सर्जरी वगैरह कुछ भी करेंगे वो टर्सरी प्रिवेंशन में देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। तो चारों तरह की प्रिवेंशन के बारे में मैंने आपको बता दिया है। वैक्सीन से रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो प्राइमरी वैक्सीन, प्राइमरी प्रिवेंशन होगी। प्रीमोडियल प्रिवेंशन से दोस्तों लाइफ स्टाइल यानी कि कंडीशन पहले से ही जो है हम स्टार्टिंग फेज में ही अपनी लाइफ स्टाइल चेंज कर लेते हैं, ठीक है। डिजीज़ नहीं है हमारे, कोई भी डिजीज़ होने से पहले ही हम सब कुछ जो है कर लेते हैं, वो प्रीमोडियल प्रिवेंशन होती है, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या होने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, copper T, copper T is preferably ensure insert post term after. दोस्तों कॉपर टी को जो है पोस्ट नेटल पीरियड में कब इंसर्ट करते हैं, सीधे सीधे क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो दोस्तों मैंने आपको ये बार ये पिछले पिछली वीडियोस में भी शायद बता दिया है। तो देखिए सबसे पहले अगर बात करते हैं कॉपर टी की, कॉपर टी कितने तरीके होती हैं, काफ़ी कई तरीके की होती हैं, जैसे hormonal, non hormonal, metallic, non metallic, medical, non medical, इस तरीके की कॉपर टी आपको देखने को मिलती हैं। कॉपर टी जो क्वेश्चन पूछा जाता है कॉपर टी का मेनली 380, 375 इस तरीके के क्वेश्चन पूछा जाता है, 380 ए इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कॉपर टी एक 380 जो होती है कितने समय के लिए होती है, 10 साल के लिए होती है। याद रख लेना दोस्तों, क्वेश्चन आएगा। 375 जो होती है ये 5 साल के लिए होती है, इनको आप याद रखिएगा, ठीक है। क्यों जीरो लास्ट में आ रही है तो दोस्तों ये 10 साल के लिए होगा, 5 लास्ट में आ रहा है तो ये 5 साल के लिए होगा। याद हो गई होंगी दोस्तों, याद ही रखना है इनको, भूलना नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन तो आना ही है, ठीक है। अब उसी तरीके से इसका मैं जो पूछा गया है आंसर, क्या पूछा गया है, कॉपर टी को कब इंसर्ट करेंगे पोस्ट नेटल पीरियड में। दोस्तों अगर हॉस्पिटल में ही अगर कॉपर टी लगा दिया तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद में आपको जो परप्यूरल पीरियड होता है यानी कि छः वीक, सिक्स वीक, छः सत्ते बयालीस, यानी कि बयालीस डे, तो इसके अंडर में आपको नहीं लगाना है, क्योंकि इन्वॉल्यूशन होता है, ऑर्गन्स का इन्वॉल्यूशन होता है, इन्वॉल्यूशन, इन्वॉल्यूशन, इन्वॉल्यूशन क्या है दोस्तों, प्रेगनेंसी बाद में जो ऑर्गन अपनी नॉर्मल कंडीशन में आते हैं उन्हीं को जो है इन्वॉल्यूशन बोला जाता है, और जो ऑर्गन अपनी नॉर्मल कंडीशन में नहीं आते हैं उनको क्या बोलते हैं, सल सब इन्वॉल्यूशन, ठीक है। ये दोस्तों क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसको भी आप नोट कर लें, सब इन्वॉल्यूशन और सब इन्वॉल्यूशन, ठीक है। तो जो आपके ऑर्गन रहेंगे बॉडी के वो उनमें चेंज होगा, तो इसलिए सिक्स वीक तक आपको जो है कॉपर टी नहीं लगानी है। तो इसमें क्या पूछा है, copper T preferably insert postnatal after, तो आठ वीक के बाद में आपको जो है कॉपर टी लगानी है, उसके बाद में आपको कॉपर टी, उससे पहले आपको कॉपर टी नहीं लगानी है, ठीक है। अगर हॉस्पिटल में हो, हॉस्पिटल में लगा देते हैं तो ठीक है, उसके बाद में आपको जो है सिक्स वीक तक नहीं लगानी, सिक्स वीक के बाद ही आपको जो है कॉपर टी लगानी होगी, ठीक है।
यहाँ पे जो कॉपर टी के 380 कितने साल के लिए देते हैं? 10 साल के लिए। कॉपर टी 375 कितने साल के लिए देते हैं? 5 साल के लिए देते हैं, ठीक है। तो हार्मोनल और वो अलग होती है, उनसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता आपके लिए, बस क्वेश्चन आपका इसी तरीके से पूछा जाएगा। मोस्ट कॉमन कॉज क्या, वो कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं और वो क्या होते हैं, उस तरीके से क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो वो मैंने आपको बता दिया है। एक टर्म इसको भी याद रख लेना, इन्वॉल्यूशन और सब इन्वॉल्यूशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ये टीबी से रिगार्डिंग क्वेश्चन है आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको भी आपको नोट करना है। चलिए इसका आंसर दीजिए आप। इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है आपसे मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट यानी कि एमडीआर, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, एमडीआर, मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट। याद रखना दोस्तों। Resistant in TB is defined as resistant to. तो दोस्तों मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट कब बोलेंगे, कौन कौन सी ड्रग से रेसिस्ट हो जाएगी तब इसको हम मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट बोलेंगे। तो ऑप्शन है आपके अलग अलग, streptomycin, rifampicin and isoniazid, streptomycin, rifampicin, isoniazid, rifampicin और स्ट्रेप्टोमाइसिन, आइसोनाइजाइड। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ठीक है, आइसोनाइजाइड और रिफाम्पिसिन। दोस्तों ये क्वेश्चन भी CHO के एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए आपको याद रखना है। अगर आइसोनाइजाइड और रिफाम्पिसिन से एक पेशेंट रेसिस्ट हो जाएगा उसी को हम बोलते हैं मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट, ठीक है, इसको आपको याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, आप सबने अगर नहीं पढ़ी है तो मैं आपके लिए जो है टीबी की सारी ड्रग के बारे में बता दूंगा। अभी मैं आपको नाम बता देता हूँ। एक रिफाम्पिसिन, पायराजिनामाइड, एथाम्बुटॉल, रिफाम्पिसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है, और आइसोनाइजाइड। पांच ड्रग होती हैं जिनको जो है <clears throat> फर्स्ट फेज में देते हैं। टीबी के बारे में मैं आपको अच्छे से बता दूंगा जो भाई मेडिसिन होंगी, लेकिन अभी आप इसका आंसर आंसर याद रखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं आपका, ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करेंगे क्योंकि मैं आपके लिए जो क्वेश्चन लेके आता हूँ दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट और सर्च करके जो क्वेश्चन बार बार आप पूछे गए हैं एग्जाम में उन्हीं को लेके आता हूँ। साथ ही उसके रिगार्डिंग जो भी जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपके, तो वो मैं आपको सब कुछ बता देता हूँ। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट ज़्यादा हैं क्योंकि आप सबसे इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे CHO के एग्जाम में, कोई ज़्यादा टफ नहीं आएंगे। आप लोग इन क्लासों को देख रहे हैं दोस्तों तो आपको हंड्रेड परसेंट ही जो है बेनिफिट होने वाला है। और आप लोग इन क्लासों को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ में जो भी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं। Drug of choice for leprosy, drug of choice leprosy के लिए दोस्तों आपके लिए अलग अलग option D E C, dapsone, streptomycin और इवरमेक्टिन। तो आपका करेक्ट आंसर होगा डेप्सोन, ठीक है, क्या होगा, डेप्सोन।
ये इसका करेक्ट आंसर होगा। लेप्रोसी में देते हैं दोस्तों, ड्रग ऑफ चॉइस है डेप्सोन, डीईसी नहीं, और स्ट्रेप्टोमाइसिन टीबी की ड्रग है, एवर्टिमा सॉरी इवरमेक्टोन नहीं देते हैं, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व कराए जाते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज के सेशन के लिए इतना ही क्वेश्चन पर्याप्त रहेंगे दोस्तों। देखिए क्वेश्चन मैं आपको कम कराता हूँ, लेकिन जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वहाँ से वो मैं आपके लिए ज़्यादा कराता हूँ, यानी कि रैशनल क्वेश्चन के साथ में बहुत ज़्यादा देता हूँ। इसलिए आपको जो है क्लास को लाइक करना है और साथ ही आपको ये भी अंदाज़ा लगा लेना है कि आपका आपके लिए क्लास बेनिफिट है या नहीं है, ठीक है। तो आज के सेशन में इतनी ही क्लास रहने वाली है। नेक्स्ट सेशन में आपके लिए इसी तरीके के क्वेश्चन दोस्तों आ, मेरे पास जो है जितने भी पेपर मैंने देखे हैं उन CHO के एग्जाम में स्पेशल UP CHO के पेपर जो प्रीवियस हैं उन क्वेश्चनों में जितने भी क्वेश्चन जो मेन मेन पूछे गए हैं उन्हीं क्वेश्चनों को मैं आपके लिए यहाँ पे जो है बताता हूँ और यही क्वेश्चन जो है रिपीट होकर आपके सामने देखने को मिलेंगे, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपको इसी तरीके से क्वेश्चन लेके आऊँगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत।